हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं बनाने वाली हूँ rasmalai, जो कि बहुत कम खर्च में बनने वाला है। और सबसे बड़ी बात है कि हम इस, इसको बनाने के लिए गैस नहीं जलाएंगे, बिना गैस जलाए हुए ये बन जाएगा ये, और ये बहुत टेस्टी और बहुत अच्छा बनेगा। जब आप खाएंगे नहीं इसे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि हम इसे बिना गैस जलाए हुए बनाए हैं या फिर ये क्या चीज़ से बना है, वो आपको पता भी नहीं चलेगा। इतना ये टेस्टी और अच्छा बन के रेडी होता है। अगर घर पे मेहमान आए हैं तो उन्हें भी बना के आप तुरंत फटाफट आप उन्हें सर्व कर सकते हैं, दे सकते हैं खाने के लिए। इतना ये जल्दी फटाफट बनने वाला है और बिना गैस जलाए हुए। तो उसके लिए सबसे पहले हम rasmalai के लिए सबसे पहले रस की जुगाड़ करेंगे हम। तो उसके लिए हम पहले उसका पाउडर बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं ली हूँ काजू, ये छः सात काजू है, और एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे जिसका कि ब्राउन पार्ट हटा लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, दोनों को पहले पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों का पाउडर बन के रेडी हो गया। अब इसमें हम और कुछ मिक्स करेंगे, जैसे कि ये मिल्क पाउडर है, एक तिहाई कप है ये, तो इसे हम डाल देंगे। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पीसी हुई चीनी, ये एक चौथाई कप है, तो इसे भी डाल देंगे। और इलायची पाउडर डालेंगे आधा चम्मच। और ये सबको फिर से एक बार हम ग्राइंड कर लेंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ये रेडी हो गया है। अब इसमें हम एक कप दूध डालेंगे हैं, ये उबला हुआ और ठंडा दूध है, तो इसे डाल के हम मिक्सी को ज़रा सा चला देंगे ताकि सभी चीज़ें मिक्स हो जाएं। और हमारा rasmalai के लिए रस रेडी हो गया। तो है ना, कोई भी झंझट नहीं, बस इसे फटाफट हम दो तीन चीज़ें ही मिक्स किए और हमारा rasmalai का रस रेडी हो गया। अब इसे हम दूसरे बर्तन में रख लिए हैं और इसमें थोड़ा सा कलर डाल रही हूँ मैं, और इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल देंगे, जैसे कि ये है बादाम है, पिस्ता है और काजू है। डाल के इसे हम मिक्स कर देंगे। और ये अभी हल्का पतला लग रहा है, लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो ये पूरी तरह से गाढ़ा हो जाएगा। तो हम इसे फ्रीज में रखेंगे। और इसका कलर भी आपको अभी थोड़ा हल्का लग रहा होगा, लेकिन कुछ देर रहने के बाद, दस या पाँच मिनट रहने के बाद इसका कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा और ये गाढ़ा भी हो जाएगा। तो इसे हम फ्रिज में रखते हैं ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया है। अब हम उसका यहाँ थोड़ा सा ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल दे रहे हैं। और अब rasmalai का रस तो हो गया। अब हम इसके लिए तैयार करेंगे मलाई। तो ये देखिए यहाँ इसे हम ब्रेड से बनाएंगे, तभी तो ये फटाफट बन के रेडी होगा ना। अब क्या करेंगे, ब्रेड का जो किनारे वाला ब्राउन वाला पार्ट है ना, उसे हम निकाल लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सख्त रहता है और rasmalai हमें पूरा वाइट वाइट चाहिए और ये ये रहेगा तो कलर भी चेंज हो जाएगा उसका और ये सख्त वाला पार्ट से अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए इसे काट के हम साइड हटा देंगे। और इसका आप दूसरा कुछ भी रेसिपी बना सकते हैं इसका ब्राउन वाला पार्ट से। तो यहाँ पे देखिए मैं इसी तरह करके सभी को काट के रेडी कर ली हूँ और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट भी ली हूँ मैं। अब हम क्या करेंगे, एक बर्तन में लेंगे दूध, थोड़ा सा दूध लेंगे, ज़्यादा नहीं, बस इसे हमें डिप करना है। तो बस ब्रेड का स्लाइस उठाएंगे और इसे हम डालेंगे, दोनों साइड से उलट पलट करके हम इसे निकाल लेंगे। तो इसे आप ज़्यादा देर तक नहीं छोड़िएगा दूध में, नहीं तो फिर आप इसे हाथ से पकड़ ही नहीं पाएंगे ब्रेड को, इतना ये नर्म और सॉफ्ट हो जाएगा। अब बीच में थोड़ा सा रखेंगे ड्राई फ्रूट को और ये सब का किनारे जो है ना उसे उठा के इस तरह करके सील कर देंगे और इसे पलट देंगे। पलटने के बाद हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से गोल कर देंगे और जो एक्स्ट्रा दूध इसमें है ना उसे भी हम निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं ये पूरा अच्छी तरह से गोल हो गया। अब इसी तरह करके सभी को बना लेंगे। तो अगर आप इस तरह बना के रखें ना तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि इसके लिए आप रसगुल्ला बनाए हैं या नहीं बनाए हैं rasmalai के लिए। और जब इसमें रस मिक्स हो जाता है ना तब तो और भी नहीं पता चलता है, इतना ये टेस्टी और अच्छा बन के रेडी होता है। तो इसी तरह करके सभी को बना के मैं रेडी कर ली हूँ और इसका जो रस था ना उसे भी फ्रिज से निकाल लिए। अब क्या करेंगे, इसका गार्निशिंग करेंगे। तो बस एक एक करके rasmalai हम इसमें रख देते हैं ये बर्तन में। तो इसमें चार अटेगा, ये देखिए ये तीसरा हो गया, ये चौथा। अब डाल देंगे हम इसमें और जो इसका रस है ना वो ऊपर से डाल देंगे हम। तो देख सकते हैं अभी ये कितना अच्छा कलर भी आ गया है, थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। तो ज़्यादा गाढ़ा नहीं चाहिए, हमें थोड़ा सा पतला ही चाहिए, तभी तो खाने में अच्छा लगेगा ना और इसके अंदर तक ही रस जा पाएगा रसगुल्ले के अंदर तक। तो यहाँ पे देखिए इसी तरह करके हम डाल देंगे ऊपर से। और देखिए अब कोई कह सकता है कि हम इसे ब्रेड से बनाए हैं या फिर हम इसके लिए हम दूध को पकाए नहीं हैं, गाढ़ा नहीं किए हैं, पता नहीं चल रहा है ना, इतना ये झटपट बन गया और टेस्टी, देखने में जितना टेस्टी है ना खाने में उससे और कहीं ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर आपके घर पे मेहमान आए हैं ना तो आप फटाफट इस तरह करके उन्हें बना के दें खाने के लिए, आपके तारीफ़ ही होंगे और आपके बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। तो आप लोग को मेरा ये रेसिपी कैसा लगा मुझे ज़रूर से कमेंट कीजिएगा। और जो नए दोस्त मेरे चैनल पे आते हैं, चैनल को और रेसिपी को सिर्फ देख के नहीं जाए, चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन ज़रूर से दबाएं ताकि आगे जो भी मैं रेसिपी डालूँ ना उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। और हाँ, कमेंट ज़रूर से कीजिए क्योंकि कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। और जब आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं तो लाइक भी कर दीजिए भाई, उससे भी बहुत हौसला बढ़ता है और अच्छा लगता है। तो इसको मैं काट के दिखाऊंगी कितना ये अच्छा और टेस्टी बना है। तो आप लोग को कैसा लगा मेरा रेसिपी ज़रूर से कमेंट कीजिएगा।